नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं CharacterAnimator और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बर्ड का एनिमेशन। जो हमारे ये स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, जो बर्ड एनिमेट कर रहा है, इसके पंख कैसे हिल रहे हैं, पंख का एनिमेशन कैसे किया गया है, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसके बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे मैं कोई भी नया वीडियो लाऊं उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए।
तो दोस्तों, ये जो बर्ड का एनिमेशन हम करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे Photoshop में समझते हैं उसके लेयर को कैसे अरेंज किया गया है, क्योंकि जब CharacterAnimator में किसी भी कैरेक्टर को एनिमेट करते हैं तो सबसे पहला जो हमारा काम होता है कि Photoshop में उसको अरेंज करना, कि हमने उसके लेयर को कैसे अरेंज किया है। तो चलिए हम देख लेते हैं। हमारे पास ये Photoshop का फाइल है जो लेयर वाइज में यहाँ पे हम बना रखे हैं। हम इसको पहले बंद कर देते हैं और यहाँ पे हम लेयर को समझते हैं। तो हम यहाँ पे क्या किए, एक जो बर्ड का कैरेक्टर है इसके लिए एक, एक फोल्डर हमने यहाँ पे बनाया। जब हम इसको खोलते हैं तो हमारे पास एक जो है ये बर्ड का जो कैरेक्टर है, मेन रूप उसके लिए हमने एक हेड का फोल्डर बनाया। आप किस कोई भी फोल्डर बना सकते हैं। यहाँ पे हम बर्ड भी लिख सकते हैं। हम यहाँ पे एक बर्ड का फोल्डर हम बना देते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, हमारे इस बर्ड के जो फोल्डर है इसके अंदर हमने ये तीन फोल्डर बनाए। मतलब एक जो लेफ्ट की ओर रहेगा, जो लेफ्ट की ओर चलेगा, एक जो राइट की ओर मूव करेगा, और एक जो डिफ़ॉल्ट हमारा सेंटर में कोई भी इमेज रहेगा, जो सेंटर में हमारा एक कैरेक्टर रहेगा। तो हम किसी भी कैरेक्टर को एक को समझ लेते हैं, इसके अंदर हमने किसी लेयर को कैसे हमें सब इस जो लेयर को कैसे अरेंज किया हूँ, हम इस डिफ़ॉल्ट में खोलते हैं। तो इसके अंदर क्या है कि हमें पहले तो हेड का एक फोल्डर बनाया हूँ, एक हेड का फोल्डर है और एक विंग्स का फोल्डर है, जो हमारे पास ये विंग्स है उसका फोल्डर है। मेन रूप से दो फोल्डर है और एक हमारे पास ओरिजिन है जो हमारा ये बॉडी का पार्ट होता है, ठीक है। ये बॉडी का, ये मान लो अगर हम इसको बंद करते हैं, एक ये बॉडी का पार्ट है। तो हमारे पास मेन रूप से तीन तरह के एक डिफ़ॉल्ट जो राइट लेफ्ट है, इस तीनों में इसी तरह का फोल्डर है। तो हम पहले हेड को समझ लेते हैं। हेड में क्या है, हेड के अंदर हमारे पास तीन फोल्डर और बना हुआ है, आप एक भी बना सकते हैं, आप पे डिपेंड है, लेकिन हमने यहाँ पे तीन बनाए। तीन बनाने का मतलब होता है कि एक जो है नॉर्मल यहाँ पे है, ठीक है, जो फ्रंट टाइप से देखेगा, एक लेफ्ट साइड देखेगा और एक राइट साइड देखेगा। तो हमने इसलिए तीन यहाँ पे बनाए हैं। आप इसके लिए आप और भी बना सकते हैं, जैसे आई का एनिमेशन अगर करना चाहते हैं तो आई के लिए भी आपको यहाँ पे फोल्डर बनाना पड़ेगा, लेकिन हम उसके लिए छोड़ दिए हैं। अगर आपको नहीं हो पाएगा तो आप प्लीज़ कमेंट करना, मैं उसके लिए भी आगे मैं वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पे क्या हुआ कि तीन हमने फोल्डर बनाए। अब इस तीन के अंदर जो है सो वही चीज़ है, इसमें कोई नहीं है, एक ही लेयर बना रखे हैं हम ये जो है। तो उसके बाद क्या किया है, यहाँ पे हम दो को जो है लेफ्ट और राइट को हम यहाँ से फोल्डर को हाइड कर देते हैं, और फिर यहाँ पे हमारा आ जाता है लेफ्ट राइट ये जो है। उसके बाद ये बॉडी है, जो बॉडी का जो है बर्ड का बॉडी है वो यहाँ पे है, ये नॉर्मल हमारा रखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद क्या है, विंग्स है। विंग्स के अंदर हमने जब खोलते हैं विंग्स को, यहाँ पे हमारे पास तीन विंग्स है। एक है टॉप, अगर हम इसको बंद करते हैं देखिए एक टॉप है, टॉप की तरफ जो विंग्स है। उसके बाद एक सेंटर है जो मिडिल है, सेंटर में है एक, और एक बॉटम है, मतलब जो नीचे पंख जाएगा, और एक जो सेंटर में रहेगा पंख और एक ऊपर चलेगा। तो तीन टाइप के पंख है। आप इसमें एक दो और लेयर बना सकते हैं। आप अगर चाहते हैं कि मेरा जो बर्ड का पंख जब है वो स्मूथली मूव करे तो आप इसमें एक दो और लेयर भी बना सकते हैं। बाकी तीन लेयर काफ़ी है, तीन लेयर में ही हमारा जो है बर्ड का एनिमेशन हो जाता है। इसी तरह से क्या है कि अगर हम डिफ़ॉल्ट में हम अभी इसको हम ऑन कर देते हैं इस टाइप से, और हमें क्या करना है, डिफ़ॉल्ट को हम यहाँ पे बंद करते हैं और लेफ़्ट राइट में भी देखते हैं तो कुछ उसी टाइप से रहता। मान लीजिए हम अगर राइट को खोलते हैं, राइट के अंदर देखिए एक विंग्स का फोल्डर है। विंग्स में हमारे पास देखते हैं तो तीन है, एक टॉप है ये, एक सेंटर है देखिए, और एक बॉटम है। तीन टाइप का यहाँ पे विंग्स है, लेकिन डायरेक्शन इसका चेंज हो गया। जो वो विंग्स था कुछ और टाइप से, यहाँ पे विंग्स, वो तो आपको सोचना पड़ेगा कि अगर हमारे हाफ ही बर्ड यहाँ पे दिख रहे हैं, वहाँ पे फ्रंट पे सामने पूरा दिख रहा था। और उसके बाद क्या है, एक बॉडी का है जो ये हमारा जो बर्ड है कुछ इस टाइप से बर्ड का हमने बनाए हैं। उसके बाद जो है एक और डिफ़ॉल्ट है, डिफ़ॉल्ट में देखते हैं। अच्छा, डिफ़ॉल्ट को तो मैं बता चुका था, ये जो ये राइट का है तो राइट में सिर्फ इतना ही है, राइट या लेफ्ट में दोनों में बहुत ज़्यादा एलिमेंट बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। यहाँ पे ये देखिए, सिर्फ ये विंग्स का यहाँ पे बना रखे हैं, एक बॉडी का बना रखे हैं। अगर आप आई का एनिमेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए आई का यहाँ पे फोल्डर एक बनाना पड़ेगा। तो ये हमने तीन यहाँ पे बना लिए हैं। मैं डिफ़ॉल्ट को यहाँ पे ऑन कर देता हूँ, बाकी लेफ़्ट राइट को बंद कर देता हूँ। इतना करने के बाद हमें जाना है CharacterAnimator में। तो ये हमारे पास CharacterAnimator है, यहाँ पे जो है सो हम खोल रखे हैं। ये हमें पहले का बना हुआ, हम यहाँ से शुरू से आपको बताते हैं। हम इसको यहाँ पे डिलीट कर देते हैं। हमें क्या है, इसको यहाँ से हम डिलीट कर देते हैं। ठीक है, हमारे पास बिल्कुल ब्लैंक स्क्रीन है। अब हम यहाँ पे इसको बना के आपको दिखाता हूँ कैसे बनाया। पहले तो हम उस बर्ड को यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं। अगर आप पीछे के वीडियो नहीं देखे तो ये हमारा प्रोजेक्ट विंडो होता है। यहाँ पे अगर डबल क्लिक करते हैं तो आप इंपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा जो है कैरेक्टर है, ये बर्ड कैरेक्टर 2 है और ये बैकग्राउंड है। चल बैकग्राउंड को हम बाद में लगाएंगे, पहले कैरेक्टर का एनिमेट कर लेते हैं। यहाँ पे हम क्या किए, इसको यहाँ पे लेके आए हैं और यहाँ पे इसको हम डबल क्लिक करते हैं। डबल क्लिक करते हैं या रिंग में जाते हैं, रिंग में ही है होता है। और यहाँ पे हम इसको बहुत ज़्यादा सेटिंग नहीं करते हैं, 2-3 सेटिंग के बाद ये जो है बर्ड का एनिमेट करना बहुत ही इजी होता है। CharacterAnimator में जो है किसी भी कैरेक्टर को एनिमेट करना बहुत ही इजी होता है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि पहले हम देखते हैं यहाँ पे कुछ सेटिंग को, हम पहले इस हेड को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पे शायद हमने वहाँ पे सेव नहीं किया इसलिए ये हेड वहाँ आ रहा है। हम यहाँ पे इसको सेव कर देते हैं, ये हमारा फोल्डर चेंज हो जाएगा। ये बर्ड बन गया यहाँ पे। और यहाँ पे क्या करते हैं कि इसको हम सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे, और जो है यहाँ पे देखिए क्या है कि यहाँ पे ऑटो ही रहने देते हैं, यहाँ पे ऑटो रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसको हम ऑन कर देते हैं, इस दोनों को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पे ऑटो ऑटोमेटिक हो गया और यहाँ पे इस दोनों को ऑन कर देते हैं, इसको भी इसको भी, इस दोनों पे हम क्लिक कर दिए। ठीक है, उसके बाद क्या करते हैं, हम यहाँ पे ये बर्ड पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे एक बिहेवियर को ऐड करते हैं। यहाँ पे प्लस का सिंबल बना हुआ है, आप यहाँ से भी जा सकते हैं प्लस करके और यहाँ से भी कर सकते हैं, दोनों जगह से कर सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से प्लस पे जाते हैं और यहाँ से देखिए एक मोशन ट्रिगर यहाँ पे लगा हुआ है। मोशन ट्रिगर जो बिहेवियर है इसको हम ऑन करते हैं। मोशन ट्रिगर को हम ऑन कर दिए यहाँ पे और यहाँ पे जब क्लिक करते हैं देखिए यहाँ पे हमारा आ गया मोशन ट्रिगर। और यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ता, वो आप पे डिपेंड कर। देखिए मूविंग अप है, राइट है, लेफ्ट है, ये आप करके देख सकते हैं कि हमारा कितने पे जाता है, बेस्ट है, ये आप अपने तरीके से कर सकते हैं। मैं आपको Simple वे में यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे हम जो है इसकी स्पीड थोड़ा सा हम बढ़ा देते हैं, दस कर देते हैं। और यहाँ पे ड्यूरेशन है, ड्यूरेशन का मतलब दोस्तों होता है कि हम अगर लेफ्ट की ओर करेंगे तो कितना देर तक हमारा लेफ्ट की ओर चले, और अगर हम राइट की ओर करते हैं तो हमारा कितना देर तक राइट की ओर चलता रहे। तो हम इसको अभी फ़िलहाल पाँच करते हैं और मैं आपको स्क्रीन पे जाएंगे जब सीन्स पे तो वहाँ पे भी हम आपको इसका एक्सप्लेन कर देंगे कि इसका क्या डिफिनेशन होता है। इतना करने के बाद हमें क्या करना होता है, हम जाते हैं यहाँ पे लेयर में जाते हैं, लेयर में कर दिया और टैग में जाते हैं। यहाँ से टैग में जाने के बाद हम क्या करते हैं कि पहले चीज़ तो हम यहाँ पे ड्रैगेबल कर देते हैं। ड्रैगेबल मतलब माउस से आप ड्रैग कर सकते हैं लेफ्ट राइट, ठीक है। हम इसको क्लिक कर देते हैं और क्या करते हैं यहाँ पे लेफ्ट राइट को हम इसको कर देते हैं। लेफ्ट में है तो यहाँ पे हम क्या करते हैं लेफ्ट कर देते हैं, ठीक है। ये राइट है, राइट कर देते हैं और डिफ़ॉल्ट को हम ऑल रेस्ट कर देते हैं, ठीक है। ये हमारा काम यहाँ पे हो गया। हमारा जो बर्ड का एनिमेशन हम कर रहे थे ये हमारा काम पूरा हो गया। अगर इतना पे हम सीन्स पे जाते हैं, रिकॉर्ड पे जाते हैं, हम यहाँ से रिकॉर्ड करते हैं और यहाँ पे सीन को ओपन करते हैं, यहाँ पे सीन क्रिएट करते हैं, तो हमारे पास देखिए ये जो है नॉर्मली ये आ रहा है और ये आप देखिए लेफ्ट राइट आप माउस से ड्रैग कर सकते हैं, ठीक है, लेफ्ट माउस। लेकिन हमारा जो है पंख अभी नहीं चल रहा। अगर आप इधर उधर कर रहे हैं तो आप देखिए ये कर रहा है। और इसके हम हेड को भी एनिमेट करेंगे, अगर हम इधर की ओर देखेंगे तो ये हमारा हेड जो है लेफ्ट टर्न हो जाए और राइट की ओर देखेंगे तो राइट टर्न हो जाए। तो अभी हमारा सिर्फ ये है आप माउस से ड्रैग कर रहे हैं लेफ्ट राइट की ओर, ठीक है। तो हमें क्या करना है, रिंग में जाते हैं यहाँ से और हम यहाँ पे विंग्स का जो है एनिमेट देखते हैं। हमें बहुत ज़्यादा यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ता। आप विंग्स का देखते हैं तो सभी में फोल्डर है। हम क्या करते हैं, कंट्रोल प्रेस करके यहाँ पे हम तीनों विंग्स को हम सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। विंग्स को सेलेक्ट करने के बाद और यहाँ से एक बिहेवियर्स में जाते हैं और यहाँ से एक ऐड करते हैं साइकिल लेयर को। आप यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं, यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं और यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं। आप विंग्स को सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ सिलेक्शन हट गया है, हम सिलेक्शन कर लिए। आप देखिए यहाँ से भी ए, साइकिल लेयर है और यहाँ भी होता है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, साइकिल लेयर को ऑन करते हैं, ठीक है। हम यहाँ से साइकिल लेयर को ऑन कर दिए। अब यहाँ पे देखते हैं क्या करना है। यहाँ पे क्या करते हैं, देखिए हम इमीडिएट कर देते हैं कि मतलब ये चलता रहे। आप अपने तरीके से देखिए यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। When trigger है, सिंक्रोनाइज टाइमलाइन है, तो हम क्या करते हैं इमीडिएट पे क्लिक कर सकते हैं। आप इसको चेक कर सकते हैं कि किस टाइप से किया जाता है। उसके टॉप टू बॉटम है या बॉटम टू टॉप है, आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल बॉटम टू टॉप कर रहा हूँ। और यहाँ पे वंस है लिखा हुआ, यहाँ पे कंटिन्यूअसली कर देते हैं, क्योंकि वंस करने के बाद क्या होगा, ये सिर्फ एक बार पंख हिलेगा और बंद हो जाएगा। लेकिन हमें चाहिए कि कंटिन्यूअसली मतलब इसका पंख चलता रहे, ठीक है। इतना करने के बाद इसको हमको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसको हम कुछ नहीं करते हैं, ठीक है। फॉरवर्ड रिवर्स पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही हमको करना है। और अगर हम अभी जाते हैं रिकॉर्ड में, देखते हैं, जब हम रिकॉर्ड में आए देखिए हमारा पंख चलना शुरू हो गया। अगर हम माउस को ड्रैग करते हैं लेफ्ट टू राइट, देखिए हमारा ये पंख जो है ये चलना शुरू हो गया, ठीक है। लेफ्ट राइट जिधर भी आप कर सकते हैं, आप अगर इधर करते हैं तो इधर, उधर करते हैं। देखिए आप अगर हेड को हिला रहे हैं तो ये ऑटोमेटिक हिल रहा है, लेकिन ये चल रहा है। अब क्या है कि हम चाहते हैं कि हम जब लेफ्ट या राइट करें तो थोड़ा देर ये रुक जाए। अगर लेफ्ट की ओर करें तो थोड़ा ऑटोमेटिक रुका रहे। तो मैं इसके लिए क्या करूँगा, और यहाँ पे हम मोशन ट्रिगर में जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने मोशन ट्रिगर को ऐड किया। तो मोशन ट्रिगर में जाके आप इस फ्रेम को आप अगर बढ़ा देते हैं, हम 50 अगर कर देते हैं, 50 कर देते हैं, तो ये क्या होगा कि हम अगर इसको इधर करते हैं, देखिए ये थोड़ा देर तक ऑटोमेटिक ये रुका रहेगा, मतलब 50 फ्रेम तक ये रुका रहेगा। हम इधर करते हैं, ये 50 फ्रेम तक ये रुका रहेगा। तो आप अगर चाहते हैं कि हमें कुछ और देर रोकना इसको है, तो आप यहाँ पे 100 फ्रेम कर दीजिए। ये क्या हुआ कि 100 फ्रेम तक यहाँ पे रुका रहेगा। अगर हम इधर कर देते हैं, देखिए ये 100 फ्रेम तक रुका रहेगा। अब यहाँ पे चलेगा और फिर ये 100 फ्रेम इधर आएगा तो रुका रहेगा, ठीक है। तो हम इसको अभी इतना दिन नहीं रोकते, हम माउस से कंट्रोल करेंगे इसको। अब ये इसका हेड हमें जो है चलने रहा, अगर लेफ्ट राइट नहीं हेड चल रहा तो इसके लिए हमें एक बार और रिंग में जाते हैं।
कि वैसे तो हमारा डिफ़ॉल्ट देखिए यहाँ पे ये सेट किया हुआ है, लेकिन हम डिफ़ॉल्ट यहाँ पे नहीं होना चाहिए क्योंकि मैं पीछे जब लगाया था तो वो डिफ़ॉल्ट में यहाँ पे आ गया था। लेकिन हम यहाँ पे लगाते कैसे हैं, तो ये करने के लिए क्या करते हैं, हम बिहेवियर में जाते हैं या और यहाँ से जो है, जो यहाँ पे हेड टर्नर है इसको अगर ऑन करते हैं तो हमारे पास ये ऑन हो गया हेड टर्नर और ये जो है यहाँ पे आ जाएगा। ये अगर नहीं आ रहा होगा तो आप हेड टर्नर को ऑन करते हैं तो ये यहाँ पे आ जाता है। थ्री फाइव क्लिक करते हैं तो इसका जो है हेड है टर्न होगा लेफ्ट टू राइट। हम अगर इसको कर देते हैं वन, इसको कर देते हैं दो, ठीक है। इतना करने के बाद हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड में जाते हैं, यहाँ पे रिकॉर्ड में जाते हैं और अब यहाँ पे देखते हैं, देखिए इसका जो है ऑटोमेटिक ये टर्न हो रहा है। इसका जो है हम देखिए अगर वन टू, देखिए वन टू प्रेस करते हैं, देखिए इसका हेड जो है टर्न हो रहा है लेफ्ट टू राइट, ठीक है। और इसके माउथ, अगर माउस से क्लिक करते हैं तो ये लेफ्ट राइट कर सकते हो। उसके बाद क्या करते हैं, हम यहाँ पे बैकग्राउंड लाते हैं। हमारे पास एक ये बैकग्राउंड है और इस बैकग्राउंड को हम यहाँ पे लगा देते हैं नीचे। तो हमारे पास देखिए ये एक ये बर्ड बन गया है और इस बर्ड को आप जो है चलाना चाहते हैं तो आप चला सकते हैं रिकॉर्ड करके। और इसको अगर हम डुप्लीकेट इस लेयर को करना चाहते हैं बर्ड को, तो आप इस बर्ड को सिलेक्ट करके कंट्रोल डी करते हैं तो ये हमारे पास एक अलग लेयर बन जाता है। देखिए हमारे पास ये दो लेयर बन गया है और आप इसको फिर यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। इस टाइप से हमारे दो हो जाएगा। और इसी टाइप से कंट्रोल डी करके आप कितना भी लेयर आप बना सकते हैं। और यहाँ इसको छोटा बड़ा करने के लिए आप यहाँ से ट्रांसफॉर्म में जाके इसको स्केल कर सकते हैं, छोटा बड़ा। देखिए हमारे पास कुछ इस टाइप से आ जाएगा, ठीक है। देखिए तो इस टाइप से आप किसी भी बर्ड का एनिमेट आप कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये था बर्ड का एनिमेशन। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेके आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.